So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे रैक आईओसी साथ ही स्प्लिट और एक डिविडेंड शेयर की। तो वीडियो को एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि आरईसी लिमिटेड में एक अच्छी बढ़त देखने को मिल सकती है और वो बढ़त हमें देखने को मिली भी। और वही अगर आप देखो तो स्टॉक ने शानदार बढ़त के साथ क्लोजिंग दी तो 132.75 रुपीज़ के लेवल पे। रिटर्न्स की बात कर लें तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक रुपये पंद्रह पैसे तक की एक शानदार बढ़त स्टॉक ने बताई है 0.87% के बेसिस पे। और हमें आगे उम्मीद है कि स्टॉक आगे भी अच्छे तगड़े रिटर्न दे सकता है। साथ ही अगर बात कर लें तो स्टॉक में फाइव डेज़ में एक शानदार गिरावट हमें देखने को मिली थी, बट उसके बाद एक बेहतरीन रिकवरी भी आई। स्टॉक में गिरावट ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर एक काफ़ी बड़ी बाइंग अपॉर्चुनिटी मिली थी स्टॉक्स में, और शानदार गिरावट हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इस गिरावट ने यहाँ पर रिटेस्ट किया और हमें सैटरडे संडे से पहले ही एक बाइंग का बाइंग अपॉर्चुनिटी इसमें मिली, क्योंकि स्टॉक में सस्टेंट के टाइम ही बाय करने का मज़ा है। और मंडे के लिए मंडे के दिन एक फ्रेश बाइंग इसमें आ सकती है जिससे हम अच्छा प्रॉफिट इसमें कमा सकते हैं। जो टारगेट इसमें हमें देखने को मिल सकते हैं वो टारगेट 135 के अराउंड तक के हो सकते हैं। एक रुपये तक की गिरावट है 0.75% के बेसिस पे। और वही आप देखोगे तो एक महीने में ए शेयर नौ रुपये पचासी पैसे तक बढ़ चुका है 8.01% के बेसिस पे। शानदार रैली स्टॉक ने बता दी है। वही बात की जाए तो यहाँ पर सिक्स मंथ में भी स्टॉक ने बेहतरीन रिटर्न्स दे दिए हैं। छः महीने की अगर बात कर लें तो स्टॉक में नीचे से आ, हमें रिजेक्शन यहाँ पर फेस करना पड़ा था। वही अगर आप देखो तो शेयर में एक एसेंडल टाइप ट्रायंगल भी क्रिएट हो रहा है, एक एसेंडल टाइप ट्रायंगल हम इसे कह सकते हैं। और इसी के थ्रू यहाँ पर आप देखोगे स्टॉक में एक ब्रेकआउट मिल रहा है और यही से स्टॉक में एक अच्छा मोमेंटम भी देखने को मिल सकता है। छः महीने में एक अच्छी रैली इसने बता दी है, साथ ही अच्छे पैटर्न्स इसने बता दिए हैं। बत्तीस रुपये पैंसठ पैसे तक की एक अच्छी बढ़त देखने को हमें मिल जाती है। वॉल्यूम की बात कर लेते हैं। वॉल्यूम आप देखोगे तो 71 लाख के अराउंड तक की स्टॉक में डिलीवरीज उठाई गई है। 29 लाख के अराउंड तक का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी स्टॉक में देखने को हमें मिल रहा है। एस्टरडे की बात कर लें तो 80 लाख के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू है और 41 लाख के अराउंड तक का कॉम्बिनेंट डिलीवरी हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पर एक चीज़ अगर कहूँ तो हाई वॉल्यूम के साथ कहीं ना कहीं स्टॉक में बाइंग चल रही है। हाई वॉल्यूम के साथ स्टॉक को यहाँ पर बाय किया जा रहा है तो एक अच्छी चीज़ हमें देखने को यहाँ पर मिल जाती है। साथ ही आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक में 100% लोग हैं जो बाय करने के लिए कह रहे हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। काफ़ी अच्छी यहाँ पर आंकड़े हमें नज़र आ रहे हैं कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के भी। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं बोर्ड मीटिंग की। तो यहाँ पर बोर्ड मीटिंग होने वाली है जल्दी 17 मई 2023 से पहले आप इस स्टॉक को अगर बाय कर लेते हो तो यहाँ पर देखा जाए तो आपको अगर इसके रिजल्ट्स में एक अच्छी बढ़त अगर देखने को मिली, रिजल्ट्स अगर अच्छे देखने को मिले तो आपको शानदार रैली देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपको पता है कि इसके रिजल्ट्स अच्छे आ सकते हैं क्योंकि हमने प्रीवियस वीडियो में काफ़ी सारे एनालिस्ट का जो एक्सप्लेनेशन था, एनालिस्ट की जो यहाँ पर जिनकी ओर से जो प्रिडिक्शंस की गई थी उसके बारे में हमने वीडियो बनाया था, तो आपने देख लिया होगा। यहाँ पर आप देखोगे तो तीन मिनट के चार्ट फ्रेम पर एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न स्टॉक में क्रिएट होता है। इस सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न के थ्रू अगर आप देखोगे हमें वेट करना है ऊपर की ओर के ब्रेकआउट का। इस सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न में अगर ऊपर की ओर ब्रेकआउट हमें मिल गया तो शानदार रैली हमें ऊपर की देखने को मिलेगी। अगर वही ब्रेकडाउन मिला तो यहाँ से एक फॉल भी आ सकता है, बट हाईली चांसेस है कि अपसाइड का ही मोमेंटम देखने को मिले, क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे इसे आप एक fall and flag type pattern भी कंसिडर कर सकते हो, जहाँ पे स्टॉक में अच्छे रिटर्न्स देखने को मिले। उसके बाद स्टॉक और ऊपर गया, सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न क्रिएट हुआ, ब्रेकआउट अगर मिल गया तो शेयर में और एक बड़ी रैली कंटिन्यू हो सकती है। आगे बढ़े, यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक में और थर्टी मिनट के चार्ट फ्रेम पर हमें एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पर शेयर में देखने को मिल रहा है। ऊपर से आप देखोगे रिजेक्शंस भी हमें देखने को मिल रहा है। इसी के थ्रू आप देखोगे तो शेयर में एक ब्रेकआउट भी यहाँ पर मिला। ब्रेकआउट के बाद स्टॉक अच्छे रिटर्न्स यहाँ पर दे रहा है। ये शेयर आने वाले टाइम में वन हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीज़ के अराउंड तक के टारगेट भी इजी तरीके से अचीव करा सकते हैं। एक सौ चालीस रुपये तक का जो टारगेट है वो ईजी अचीव यहाँ पर हो सकता है और ये लेवल भी अगर ब्रेक हुआ तो और भी बड़े शानदार रिटर्न्स हमें देखने को मिल सकते हैं। और बड़े टाइम फ्रेम पर भी एक fall and flag type pattern he create यहाँ पर हो रहा है। स्टॉक में आप देखोगे 124 के लेवल से एक तगड़े हाई इसने लगाए थे 140 तक के, तो यहाँ पर आप पॉजिटिव रह सकते हो क्योंकि स्टॉक में ऐसी ही एक बढ़त हमें देखने को आगे भी मिल सकती है। आगे बढ़ते हैं, स्टॉक में आप देखोगे प्योर प्राइस एक्शन वर्क करता था पहले भी, ब्रेकआउट के बाद अच्छे रिटर्न्स देखने को मिले और आगे भी हमें देखने को मिल सकते हैं। तो कल हम एक फिर से इस पर एक वीडियो बनाएंगे जिसमें हम इसके लॉन्ग टर्म टारगेट डिस्कस करने वाले हैं। बढ़ते आगे, जो नेक्स्ट स्टॉक है हमारा उसका नाम है IOC limited, यानी Indian Oil Corporation लिमिटेड की हम बात करेंगे। 83.50 रुपीज़ के अराउंड तक की स्टॉक में यहाँ पर क्लोजिंग देखने को हमें मिल जाती है। यहाँ पर 45 पैसे तक की गिरावट भी हमें देखने को मिल रही है 0.54% के बेसिस पे। और वही अगर देखें तो यहाँ पर इंडिया एंड बांग्लादेश की यहाँ पर स्ट्रैटेजिक मीटिंग्स यहाँ पर चल रही है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड बातें चल रही है, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। वही बात कर ले तो 53 लाख के अराउंड तक की डिलीवरीज कल यहाँ पर उठाई गई थी। और वही लास्ट ट्रेडिंग सीजन से अभी परसों की बात करूँ तो 51 लाख के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू था, तो हाई वॉल्यूम यहाँ पर तो नहीं है, बट यहाँ पर अगर देखें स्टॉक में कहीं ना कहीं एवरेज वॉल्यूम हमें देखने को मिल जाता है।
बट कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े पॉजिटिव नज़र आते हैं, जिसमें 85 परसेंट लोग हैं जो बाय करने के लिए कह रहे हैं और 7 परसेंट जो लोग हैं वो सेल यहाँ पर होल्ड करने के लिए कह रहे हैं। टोटल यहाँ पर बात कर लें तो 92 परसेंट लोग हैं जो यहाँ पर आपको बिल्कुल पॉजिटिव नज़र आएंगे। 90 प्लस लोग यहाँ पर, 90 परसेंट से भी ज़्यादा लोग यहाँ पर पॉजिटिव हैं, तो एक अच्छी चीज़ ये देखने को मिल जाती है। फिर उसके बाद 8 परसेंट लोग हैं जो स्टॉक में हमें सेल करने के लिए भी कह रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख लो कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लोग पॉजिटिव हैं। साथ ही आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, इसके ऑडिटेड रिजल्ट्स अनाउंस होने वाले हैं 16 मई 2023 के, सोलह मई 2023 को फाइनल डिविडेंड भी अनाउंस होने वाला है। जल्दी ये डेट आने वाली है और स्टॉक में एक अच्छे फ्लक्चुएशंस देखने को मिलेंगे, बट जब इसके डिविडेंड सामने आएंगे तो अच्छी बढ़त भी देखने को मिल सकती है। यहाँ पर लेवल्स की बात करें, ये गिरावट यहाँ पर आनी ही थी क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे एक एसेंडल टाइप ट्रायंगल था, यहाँ पर इस सपोर्ट लेवल को इसने ब्रेक किया, ऊपर से हमें रिजेक्शंस भी देखने को मिल रहे थे। इस लेवल को ब्रेक करते से ही स्टॉक में यहाँ से एक फॉल देखने को मिला और यहाँ से गिरावट कंटिन्यू हो रही है, तो थोड़ा संभल कर आपको रहना पड़ सकता है। यहाँ पर बढ़ते आगे हम बात करेंगे अब एक ऐसे शेयर की जो देने जा रहा है डिविडेंड। यहाँ पर नोवर्टिस इंडिया लिमिटेड की हम बात करेंगे। यहाँ पर स्टॉक ने आज क्लोजिंग यानी कल क्लोजिंग दी थी six hundred and sixty seven point eighty five rupees के अराउंड। यहाँ पर बात करें नेट रिटर्न्स की तो नेगेटिव रिटर्न्स है four point ninety five rupees के अराउंड तक के। और यहाँ पर आप देख सकते हो दस रुपये का डिविडेंड के साथ साथ यहाँ पर और एक डिविडेंड मिल रहा है जो स्पेशल डिविडेंड है सैंतीस रुपये पचास पैसे का। तो कंपनी की ओर से फाइनल डिविडेंड और एक स्पेशल डिविडेंड दिया जा रहा है, तो दोनों को ही, दोनों डिविडेंड आपको चाहिए तो 20 जुलाई 2023 से पहले बाय करना होगा, तब आपको डिविडेंड मिलेगा और हर शेयर पे सैंतालीस रुपये पचास पैसे तक का फ़ायदा आपको होने वाला है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। वही बात कर लें तो स्टॉक में आप देख सकते हो Visakha industries limited cement sector का शेयर है, four hundred and thirty six point fifteen rupees के अराउंड तक की क्लोजिंग है। दस पैसे तक स्टॉक ने एक अच्छा मोमेंटम बताया है। साथ ही अगर बात कर लें टेन एच टू टू यानी अगर देखें तो दो शेयर यहाँ पर दस शेयर में टूटने वाले, अगर टू हंड्रेड शेयर्स हो गए तो थाउजेंड्स ऑफ शेयर्स आपको मिल जाएंगे। तो पंद्रह मई से पहले बाय करोगे तो ही आपको एक बेनिफिट मिलेगा। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस कर लेना। Thank you.